दोस्तों, इस वीडियो में हम दो बिंदुओं को कवर करने वाले हैं। पहला है आपका भूमध्यसागरीय वनस्पति यानी कि Mediterranean vegetation, तथा दूसरा है हमारा शंकुधारी वन यानी कि Coniferous forest के बारे में। तो पहले तो हम यही देखेंगे कि भूमध्यसागरीय वनस्पति जो है हमारा किस तरह से है, उसका स्वरूप क्या है, आकार क्या है, वहाँ पाए जाने वाले जीव जंतु, पेड़ पौधे, वहाँ का मौसम किस तरह का है, ठीक है ना। और दूसरा हम देख लेंगे कोनीफेरस यानी कि शंकुधारी वन के बारे में। तो जैसा कि मैं हमेशा कटिबंधों से शुरू करता हूँ तो आपको पता होना चाहिए है शीत कटिबंध सबसे ऊपर वाला, ठीक है ना। शीत कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध तथा शीत कटिबंध। तो मैं इतनी जल्दी में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये चीज़ें जो है ऑलरेडी तीन चार बार बता दी है, तो आपका समय मैं यहाँ पर नहीं लूँगा, ठीक है ना। तो अगर आपने ना किया है क्लासेस प्रीवियस तो कर लीजिए। इससे पहले क्लास में हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी। हमने देखा कि उष्ण कटिबंधीय जो वन है वो किस तरह के हैं, उसमें भी आपका दो तरह का था, सदाबहार और पर्णपाती यानी कि एवरग्रीन यानी कि रेन फॉरेस्ट भी आप उसे कह सकते थे, तथा डिसीडियस जो पत्तों को गिरा देते थे साल के किसी एक पर्टिकुलर मंथ में। यहाँ पे भी दो तरह के पौधे पाए जाते थे इस शीतोष्ण एरिया में, जिसमें आपका एक था सदाबहार तथा उसमें पर्णपाती, वही सेम चीज़, पत्ते गिराने वाले तथा पत्ते बचाने वाले, ठीक है ना। इसमें पढ़ने वाले हैं भूमध्यसागरीय वनस्पति, एक नई तरह की वनस्पति आप कह सकते हो इसको। ये जो वनस्पति है इस एरिया में आप जब वर्ल्ड मैप देखोगे ना तो आप कह सकते हो कि इस एरिया में पाए जाने वाले वनस्पति के रूप हैं। तो उस एरिया में एक सागर है हमारा, उसे कहा जाता है भूमध्य सागर। भूमध्य सागर कहाँ है? तो यूरोप के नीचे है, अफ्रीका के ऊपर है तथा एशिया के पश्चिम में है। तो तीनों को कहीं ना कहीं कनेक्ट कर रहा है एक तरह से, है ना। तो ऐसा वैज्ञानिकों ने मतलब भूगोलवेत्ताओं ने जब देखा कि यार यहाँ जो पाए जाने वाले पेड़ पौधे होते हैं उनका स्वरूप दूसरे तरह का है, ठीक है, और इस तरह के पेड़ पौधे जो है दुनिया में बहुत सारे जगह पा रहे थे, तो उन्होंने उसका पूरा एक नाम ही दे दिया नया, उसको बोलने लगे भूमध्यसागरीय वनस्पति, कि आज से इसको जो है भूमध्यसागरीय वनस्पति बोलेंगे। तो जब मैं भूमध्यसागरीय वनस्पति कहूँ तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि भूमध्य सागर के ही आसपास पाए जाएंगे, जी नहीं, ऐसा नहीं है। भूमध्यसागरीय वनस्पति जो है दुनिया के अलग अलग कोने पे पाए जाते हैं, क्योंकि उनका स्वरूप सेम सेम होता है, यानी कि वनों का जो स्वरूप होता है सेम होता है, उनके जो वृक्ष होते हैं वो सेम होते हैं, इसलिए इसे भूमध्यसागरीय वनस्पति कहा जाता है। अब जैसे यहाँ पे मान लीजिए सेम स्वरूप वाला यहाँ पे पाया जा रहा है, कोई वन है छोटा सा, देन यहाँ पे पाया जा रहा है या यहाँ पे पाया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये जो होता है थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है। तो वैज्ञानिकों ने कहा कि नहीं यार ऐसा तो सही नहीं है, ये चारों का नाम रख दो भूमध्यसागरीय वनस्पति, क्योंकि यहाँ के पेड़ पौधे, जीव जंतु, जलवायु जो है मैच खा रहा है, ठीक है ना। चलिए, कहा जा रहा है कि भूमध्यसागरीय वनस्पति जो है महाद्वीपों के पश्चिमी एवं दक्षिणी पश्चिम किनारे पे मिलता है देखने को। तो कहाँ मिल रहा है भाई? पश्चिमी एवं दक्षिणी पश्चिमी। जैसे कि ये मेरा एक देश है मान लीजिए, तो कहाँ मिलेगा? पश्चिमी एवं दक्षिण पश्चिम किनारे पे। पश्चिम इधर हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम यहाँ हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो कि इस एरिया में मिलता है। मुख्यतः लिखा गया है, है ना, यहाँ मैंने मुख्यतः लिखा नहीं है, लेकिन मुख्यतः ऐसे तो और भी जगहें मिलती हैं, लेकिन मुख्यतः यहीं पे देखने को मिलता है, इस साइड में ही देखने को मिलेगा। तो आगे आप जब पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है ना। तो जगहें कौन कौन सी हैं मैं आपको बताऊंगा आगे। तो आप इतना रिलेट कर लो कि दक्षिण पश्चिम किनारे पे पाई जाती हैं वनस्पतियाँ मुख्य रूप से। ऐसे तो आपका भूमध्य सागर के आसपास पाई जाने वाली वनस्पति जो है भूमध्यसागरीय वनस्पति है। ओके, कहा जा रहा है कि देखिए अब मैं आपको थोड़ा वर्ल्ड मैप से समझा देता हूँ। तो सबसे पहले यह है हमारा भूमध्य सागर, ठीक है, ये चीज़ क्लियर आपको होना चाहिए। यहाँ पे आपको बताया गया है कि यूरोप में देखिए किस तरह से है जो आपका भूमध्यसागरीय वनस्पतियाँ पाई जा रही हैं। हो गया। अभी यूरोप में कई सारे कंट्री हैं, स्पेन है, इटली है, फ्रांस है, टर्की है, कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया तो यूरोप में नहीं है, कैलिफोर्निया यहाँ पे है, है ना, उत्तरी अमेरिका में है कैलिफोर्निया। फिर आपका नीचे जाओगे तो ऑस्ट्रेलिया, वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में भी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं इस तरह की। कौन सी वाली? तो भूमध्यसागरीय वनस्पतियाँ, ठीक है ना। एशिया में भी पाई जा रही हैं, तो क्योंकि टर्की लिखा गया है आगे, तो टर्की जो है क्या है, वो एशिया में स्थित देश है, ठीक है ना। तो आप समझ गए ना भूमध्यसागरीय वनस्पतियाँ कहाँ कहाँ मुख्य रूप से पाई जाती हैं। अब क्योंकि कैलिफोर्निया कहाँ है, तो यहाँ पे है अमेरिका का, तो इसलिए मैंने यहाँ पे शुरू में यहाँ पे ड्रॉ कर दिया था। अब यूरोप यहाँ पे है आपका। वर्ल्ड मैप देखोगे ना तो आपको एकदम क्लियर होते जाएंगी चीज़। तो यूरोप यहाँ पे था, तो मैंने बताया ना कि यहाँ पे पाया जा रहा है स्पेन में, फ्रांस में, इटली में यहाँ पे पाया जा रहा है। तो ये दक्षिण पश्चिम किनारा ही तो है, दक्षिण है तथा पश्चिम है, ये वाला है ना। दिशाओं का ज्ञान भी बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। नॉर्थ ऊपर, साउथ नीचे, ईस्ट उधर, वेस्ट इधर। यहाँ तक मैं क्लियर हूँ कि नहीं क्लियर हूँ? चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो क्योंकि यहाँ पे पाई जाने वाली जो वनस्पतियाँ हैं, आप देख सकते हो कि ऐसे एरिया में है। प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि यहाँ पे ऐसा एरिया होता है कि बारिश नहीं होता है ज़्यादा, ठीक है ना। बारिश होता है कहाँ पे? तो यहाँ पे बारिश होगा, ठीक है, या यहाँ पे बारिश होगा, पूरब की ओर बारिश होता है, या तो उत्तर पूरब में या फिर सिर्फ पूरब में, यहाँ पे बारिश नहीं होता है। अब ऐसा होता है फेरल के लॉ के अनुसार, कोरियोलिस बल के अनुसार, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पे बारिश नहीं होती है। तो यहाँ जो पाए जाने वाले वनस्पतियाँ होंगी उनका स्वरूप भिन्न होगा इनसे। अब यहाँ जो पाए जाने वाले वनस्पति, इसको क्या नाम दिया गया था? इसे कहा जा रहा था उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ठीक है ना। यहाँ कोई महादेश है बड़ा सा इस तरह का, तो यहाँ जो वन पाए जा रहे थे यह है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, सदाबहार या पर्णपाती। और नीचे जो आ गए थे यहाँ पे, इसे कहा जा रहा था शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार या पर्णपाती वन। पर हमारा जो भूमध्यसागरीय वनस्पति है, जो भूमध्यसागरीय प्रकार का वन है, वो पाया जा रहा है पश्चिम में, ठीक है ना। तो आप मैप अभी देखें तो उसमें आपको यहाँ पे चिली भी थोड़ा सा दिखाया गया था, यहाँ पे चिली नाम का एक कंट्री है, वहाँ पे भी आपको Mediterranean vegetation मिल सकता है देखने को, ठीक है ना। तो वर्ल्ड मैप से इसे कनेक्ट करता जाना है, और आपको तो एकदम देश का नाम याद होना चाहिए। देखिए राज राजधानी तो सबको याद करता है कि फलां की राजधानी यह है, फ्रांस का पेरिस है, है ना, लेकिन आपको देश याद होना चाहिए। जैसे कि मैं मैप आपको दिखा के बोलूँ कि इसमें वर्मा कहाँ है बताइए, तो पहले तो आप कहोगे वर्मा नाम की कोई कंट्री ही नहीं है, तो नहीं है क्योंकि उसका नाम अब म्यांमार हो गया है। तो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है ना। अभी मैं इसमें कहूँ कि अफगानिस्तान कहाँ है, उज्बेकिस्तान कहाँ है, तजाकिस्तान कहाँ है, हानोई कहाँ है। हानोई एक प्रांत है यानी कि एक राज्य है, ठीक है ना। तो वो सब पता होना चाहिए क्योंकि फेमस फेमस है, हम लोग बार बार न्यूज़ में सुनते रहते हैं वो चीज़, क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। तो कैलिफोर्निया यहाँ पे है, चिली यहाँ पे, तो यहाँ पे भूमध्यसागरीय वनस्पतियाँ देखी जा रही है। अब यहाँ पे जो वनस्पतियाँ हैं उनका एक खास ये है कि इन पे बारिश नहीं हो रहा है। तो बारिश नहीं हो रहा है तो मैंने क्या बताया था अपने लेक्चर में, हमेशा कहता हूँ कि पौधे जो होते हैं माहौल के अनुसार, जलवायु के अनुसार ढल जाते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है इसलिए यहाँ जो होगी घने जंगल नहीं देखने को मिलेंगे। और रेन फॉरेस्ट में खूब घना जंगल था, एकदम बड़ा सा जंगल, लेकिन यहाँ पे दूर दूर पे वृक्ष होंगे। बगान देखे हो आप? बगान, बगान मतलब समझते हो? बगान मतलब खेती के लिए जब पौधों को रोपा जाता है तो उसे एक पर्टिकुलर दूरी पर रोपा जाता है कि दस दस फीट की दूरी पर रोपना है, ठीक है ना, तो उसे बागान कहा जाता है। तो बागान की तरह होते हैं, दूर दूर पे पौधे होते हैं और छोटे छोटे पौधे होते हैं। अब छोटे क्यों होते हैं मैं थोड़ा देर में बताता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे जो पाए जाने वाले पौधे होते हैं उनमें मुख्य रूप से ऑलिव, ओक, अंजीर यानी कि उसे इंग्लिश में फिग कहा जाता है, तथा सिट्रस फ्रूट यानी कि संतरा, नींबू वगैरह, और ग्रेप्स भी यानी कि अंगूर भी मिलता है यहाँ पे। अब जरा एक चीज़ बताइए मुझे, अंगूर, अंगूर तो ऐसे लता में उगता है। नींबू का पौधा देखे हो, संतरे का पौधा देखे हो, अंजीर का शायद देखे हो, लेकिन ये जितने भी पौधे हैं ना, अंगूर तो लता है, लेकिन नींबू वगैरह, फीग वगैरह, यानी अंजीर वगैरह छोटे छोटे पौधे होते हैं, ठीक है ना। अब इनकी हाइट कितनी हो सकती है, तो इनकी हाइट मैक्सिमम आपके कह सकते हो कि आठ से दस मीटर होती है, उससे बड़ा नहीं होता। नींबू देखो किस तरह से उगता है, झाड़ी के जैसा होता है, ढेर सारे उसमें शाखाएँ होती है। नींबू का पेड़ कभी एकदम सीधे नहीं जाता है, ठीक है ना। जैसे यूकलिप्टस हमारा क्या एकदम सीधे जा रहा था, लेकिन नींबू उतना ऊंचा जाकर फरेगा नहीं, कभी नहीं फरता। अब बताता हूँ आगे, देखिए ट्री साइज, कि ट्री का साइज हमारा है थोड़ा सा डिफरेंट क्यों है और छोटा छोटा नाटा नाटा बौना बौना ट्री क्यों है, तो क्योंकि यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है, ठीक है, तो ज़्यादा पौधे हैं नहीं वहाँ पे और दूरी है बराबर, सबको प्रॉपर सनलाइट मिल रहा है, प्रॉपर पानी मिल रहा है, प्रॉपर एयर मिल रहा है, प्रॉपर मिट्टी मिल रही है, यही वाला चीज़ दूरी दूरी पे है ना। तो जब सबको सनलाइट मिल रहा है तो बस क्या करेगा सब, क्योंकि उनके बीच दूरी है इसलिए अपने पत्तों को फैलाएगा, पत्तों को फैलाएगा, शाखाओं को फैलाएगा। इसलिए नींबू का अगर पेड़ आप देखे होगे तो इस तरह का पेड़ होता है, इस तरह का होता है, आगे जाके और फैलेगा, आगे जाके और फैलेगा, इस तरह का होता है, है कि नहीं। इसमें कई शाखाएं होती हैं। नींबू का पेड़ कभी सीधा नहीं देखे हो, नहीं, इस तरह के पेड़ होते हैं क्योंकि सूर्य की रोशनी को बटोरना चाहता है चारों तरफ से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो ना मैं। और बारिश ज़्यादा होती है नहीं तो छोटे छोटे पौधे होते हैं। अब समझिए ट्री साइज तो आप समझ गए, छोटे छोटे नाटे नाटे बौने बौने पौधे हो सकते हैं तथा मिड आकार के यानी कि मध्यम आकार के पौधे हो सकते हैं वहाँ पर। इस एरिया में जो है, इन एरिया में जहाँ पे ये भूमध्यसागरीय वनस्पतियाँ पाई जा रही है, वहाँ पे गर्मियों में वर्षा नहीं होती है। मतलब गर्मी के बाद जैसे आ जाता है ना तुरंत वर्षा, तो गर्मियों में और बरसात में यहाँ पे वर्षा नहीं होती है, यहाँ पे वर्षा होती है सर्दियों के मौसम में, ठीक है, सर्दियों के मौसम में। इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि विंटर इन विंटर रेनफॉल होता है और गर्मियों में जो है ड्राई रहता है, ड्राई यानी सूखा रहता है। तो इन एरिया में जो है, यही बोलता हूँ ना कि माहौल के अनुसार ढल गया, तो गर्मी में बारिश हुआ नहीं बढ़िया से, बरसात में बारिश हो रही और सर्दी में बारिश हुआ तो उसी अनुसार ढल गया, ये सब चीज़ नाटा रह गया, पौधा फैला लिया अपने आप को, पौधे स्वरूप चेंज कर लिया माहौल के अनुसार। और एक हम एक बात यहाँ पे और, हाँ, क्योंकि यहाँ पे बगान वाली चीज़ें हैं, देखिए नींबू उग रहा है, अंजीर उग रहा है, ऑलिव उग रहा है, ओक ट्री है, तो ये सब बहुत ज़्यादा पौष्टिक फ्रूट्स होते हैं, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा पौष्टिक होते हैं। आगे आप पढ़ोगे कि चेरी वगैरह भी उगता है यहाँ पे। तो जब देखा लोगों ने कि यार यहाँ पे तो बड़ा सही ज़मीन है यार, माहौल एकदम सही है, क्लाइमेट ऐसा है, तो क्यों ना यहाँ पे खेती ही की जाए। तो लोगों ने है जो मतलब बड़े स्तर पे झाड़ियों को, पौधों को काटना चालू कर दिया तथा अपने मतलब की चीज़ें उगाना चालू कर दिया।
अपने मतलब कि क्या, जैसे कि वही संतरा उगा रहा है, कोई नींबू उगा रहा है खूब बड़े स्तर पे, और उसको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करके खूब पैसा कमा रहा है। तो जब इस एरिया में सारा का सारा काट दिया गया, तो एरिया कौन कौन से है आपका, यही वाला यूरोप है आपका, अमेरिका का थोड़ा सा हिस्सा है, फिर दक्षिणी अमेरिका का है, ऑस्ट्रेलिया का है। तो यहाँ पे लोगों ने काट दिया। काटने के बाद किया क्या कि वहाँ पे खेती चालू कर दिया, बगान लगाना चालू कर दिया और बहुत बड़े स्तर पर काम किया उसमें। तो जीव जंतु की मात्रा जो हो गई कम हो गई। ऑलरेडी वहाँ पे जीव जंतु नहीं रह रहे थे। जीव जंतु कहाँ रहते हैं, थोड़े से घने टाइप के जंगल होते हैं ना, वहाँ पे रहना पसंद करते हैं। अब यहाँ पौधे की दूरी जो है दूर दूर पे है, है ना, तो वहाँ पर कोई रहना ही नहीं चाहेगा। तो इसीलिए यहाँ वन्य जीवन की मात्रा जो है लेस देखी जाती है। और बड़े बड़े जानवर जैसे कि शेर, बाघ, तेंदुआ, हाथी यहाँ पे नहीं पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कि शंकुधारी वन किस तरह के होते हैं। तो अब हम समझते हैं ज़रा शंकुधारी वन के बारे में। तो यहाँ पे जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिए हैं, अब इसको देख लेते हैं क्या है ये। कहा जा रहा है शंकुधारी वन यानी कि Coniferous Forest, और यहाँ जो प्लांट पाए जाएंगे, यहाँ जो वृक्ष पाए जाएंगे उसे कहा जाएगा coniferous tree या प्लांट। कौन मतलब क्या होता है, कौन मतलब शंकु होता है। आप लोग मैथ पढ़ते हो तो पता नहीं, ये वाला देखते हो ना शंकु, इसका एरिया निकालते थे, इसका आयतन निकालते थे, निकालते थे कि नहीं। तो इसे कहा जाता है शंकु, जो नीचे से वाइड होता है और ऊपर जाके ऐसा बंद हो जाता है, मिल जाता है। तो कोनिफरस जो ट्री होते हैं, जो शंकुधारी ट्री होते हैं, वो भी कुछ इसी तरह से नजर आते हैं। देखिए है कि नहीं है, एकदम नीचे से वाइड है तथा ऊपर जाके जो है उसका चेहरा, जो चेहरा नहीं सॉरी, उसका जो संरचना है ऊपर बंद हो गया है, ठीक है ना। अब समझते हैं कि ये जो है हमारा Coniferous Forest कहाँ कहाँ पे पाया जाता है। तो मैं यहाँ पे पहले ड्रॉ कर लेता हूँ। देखिए थोड़ा बोर्ड भींगा हुआ था इसलिए यहाँ पे जो मार्कर प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाया। ये है हमारे जीरो डिग्री, ये है हमारा नब्बे डिग्री। देन सेम चीज़ यहाँ पे है, ये जीरो से यहाँ तक नब्बे हो जाता है। ये है साउथ पोल, ये है नॉर्थ पोल, ठीक है ना। तो इसे क्या लिखा गया है पढ़िए। कहा जा रहा है कि मुख्यतः उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों में यानी कि पचास से सत्तर डिग्री पर जो है कोनिफेरस देखे जाते हैं, है ना, शंकुधारी वृक्ष देखे जाते हैं। तो अब जरा आते हैं पचास से सत्तर पे। तो ये हमारा साढ़े तेईस डिग्री मैंने बनाया है जो है उसे कहा जाता है कर्क रेखा, ठीक है, और नीचे वाले को कहा जाता है मकर रेखा। तो पचास कहीं ना कहीं यहाँ पे आके छियासठ क्योंकि ये है तो पचास से सत्तर बोल रहा है। तो इस एरिया में मैंने लास्ट वीडियो में बताया भी था कि इस एरिया में पाए जाने वाले जो प्लांट होंगे, क्योंकि इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ठंड रहती है और बर्फ़ गिरती है, तो बर्फ़ गिरने के कारण वहाँ वाले जो प्लांट होते हैं उस माहौल के अनुसार ढल जाते हैं, तो इसीलिए इस शेप में रहता है। तो अब मान लीजिए यहाँ पे बर्फ़ गिरेगा ऊपर में तो क्या होगा, नीचे की ओर ढुलक जाएगा, ठीक है ना। देन सेम चीज़ यहाँ पे होगा।
यहाँ भी ठंड है तो यहाँ भी बर्फ़ गिरेंगे। अब आपके मन में हो सके विचार आ रहा हो कि यहाँ पे किस तरह से, मतलब किस तरह के वन पाए जाते हैं। पचास से सत्तर तो ठीक है, और अस्सी से नब्बे पे किस तरह के वन पाए जाते हैं, तो भाई वन नहीं पाया जाता वहाँ पे। क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में ठंडा है। पौधों को चार चीज़ चाहिए, मिट्टी भी है एक उसमें, तो वहाँ पे जब हमेशा से बर्फ़ जमा हुआ है तो मिट्टी कहाँ खोजेगा, है ना। कभी बर्फ़ पिघला ही नहीं, मिट्टी वहाँ पर है ही नहीं, तो वहाँ पे पौधे पेड़ पौधे कुछ भी नहीं पाया जाता, घास भी नहीं पाया जाता वहाँ पे। कुछ कुछ जानवर होते हैं वहाँ पे ऐसे जो शिकार करके काम चलाते हैं, मांसाहारी होते हैं एकदम प्योर। तो छोड़िए उस चीज़ को, अभी अभी हम समझ रहे थे शंकुधारी वन के बारे में। तो यहाँ पे जो पाए जाने वाले वन होंगे पचास से सत्तर वाले, वो शंकुधारी कहलाएं, और ये भी पचास से सत्तर। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, इससे ज़्यादा डिटेल में आपने नहीं पढ़ा। मुख्यतः लिखा गया उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांश में पाया जाता है, यानी कि ऊपर की ओर पाया जाता है, नीचे में ज़्यादा नहीं पाया जा रहा। हम्म, नीचे में ज़्यादा नहीं पाया जाता, ऊपर में ज़्यादा है, नीचे में। अब बताइए मुझे कि इसका क्या रीज़न हो सकता है कि ऊपर में ज़्यादा पेड़ है, नीचे में ज़्यादा पेड़ नहीं है। थोड़ा सा टाइम लीजिए और बताइए मुझे कि क्या बात क्या है यहाँ पे। देखिए बात यहाँ पे ये है कि आप सबको पता है यहाँ पे, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ कि हमारा जो अर्थ का नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, यानी कि उत्तरी गोलार्ध है, वहाँ पे ज़मीन की मात्रा ज़्यादा है, यहाँ पे ज़मीन ज़्यादा है, यहाँ पे ज़मीन ज़्यादा नहीं है। तो जहाँ जहाँ ज़मीन नहीं है वहाँ पे पानी में थोड़े पौधा उगेगा, मिट्टी भी तो चाहिए उगने के लिए ना। तो यहाँ पे ज़्यादा कोनिफेरस नहीं देखे जाते हैं क्योंकि यहाँ पे मिट्टी नहीं है। अगर मिट्टी होती तो वहाँ पे भी पेड़ पौधे, वनस्पतियाँ, वन वगैरह उगाते हैं, ठीक है ना। मैप देख के आप रिलेट कर लो, यहाँ पे देखिए है और यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, नीचे में थोड़ा सा ज़मीन है यहाँ पे, तो यही चीज़ है यहाँ पे, इसीलिए उत्तरी गोलार्ध में ज़्यादातर मात्रा में देखा जाता है। तो अब एक इंपॉर्टेंट बात कि जैसा कि हमने देखा कि कोनिफेरस जो प्लांट होता है वो ठंड वाले इधर उच्च अक्षांशों में उग जाता है, या वो यहाँ पे हो या वो यहाँ पे हो, है ना। तो ज़रूरी नहीं है कि हमारा जो कोनिफेरस प्लांट होगा और कोनिफेरस जो फॉरेस्ट होगा वो इन्हीं अक्षांशों में उगेगा, यहाँ पे भी उग सकता है, इक्वेटर पे भी उग सकता है। लेकिन क्या है कि इक्वेटर पे बहुत ज़्यादा मात्रा में गर्मी रहती है, या यहाँ पे भी उग सकता है, कर्क रेखा पे या मकर रेखा पे भी उग सकता है। तो अब बताइए मुझे, जैसा कि मैं कह रहा था, क्योंकि बर्फ़ गिरता है बहुत ज़्यादा मात्रा में जिस एरिया में उगता है, तो इक्वेटर पे तो बर्फ़ गिरने से रहा कभी नहीं गिरता है, या कर्क रेखा पे बर्फ़ गिरता है नहीं गिरता है, फिर यहाँ पौधा कैसे उग रहा है? देखिए क्या होता है ना कि ऊंचाई के साथ तापमान गिरते जाता है, क्योंकि एयर प्रेशर लो होते जाता है, एयर प्रेशर वाले आपको पढ़ना था, तो इसीलिए हिमालय पे जो है शंकुधारी वन देखे जाते हैं, ठीक है। जब आप कभी ट्रैवल करने जाओगे दोस्तों के साथ तो आप देखोगे कि वहाँ पे किस तरह के पौधे की संरचना परिवर्तित हो गया है। वहीं आप देखो कि माउंटेन का जो नीचे वाला एरिया होता है, आधार बेस, जहाँ उसे गिरिपाद बोला जाता है, वहाँ पे एकदम नॉर्मल पीपल मिलेगा आपको, नीम मिलेगा आपको, इस तरह का प्लांट मिलेंगे, आम, बेर, आंवला, इस तरह के। लेकिन ऊपर जब जाते जाओगे तो आपको मिलने लगेंगे चीड़, देवदार, एक्समस ट्री वगैरह।
क्यों? क्योंकि ठंड होता है ऊंचाई के साथ। अब हिमालय कहाँ स्थित है भाई? तो हिमालय कर्क रेखा का थोड़ा सा ऊपर स्थित है। या कोई भी पर्वत अगर यहाँ पे स्थित होगा ना तो वहाँ पे समझिए कि ठंड पड़ेगा और वहाँ पे शंकुधारी वन उगाएंगे। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आपका, बहुत बढ़िया, गुड टू नो। इसे ऑल्सो नोन एज टैगा, यानी कि इसे टैगा नाम से भी जाना जाता है। तो टैगा का मतलब होता है ये, पढ़ लीजिए इसे, है ना। आगे बढ़ूं मैं, चलिए। इसके जो वृक्ष होते हैं वे होते हैं लंबे, नरम, सदाबहार वन वाले। अब लंबे मतलब क्या कि एक के बार यूकेलिप्टस इतना उतना लंबा होता नहीं है, नॉर्मल लंबाई, मिड आप उसे कह सकते हो, मध्यम आकार के होते हैं, मध्यम साइज के होते हैं, ठीक है ना। तथा यहाँ पे जो वर्ड लिखा गया ना, आप इसे एक एक वर्ड करके तोड़ोगे ना तो आपको दिमाग एकदम जो हिल जाएगा। क्या लिखा गया है कि लंबे नरम, नरम यानी नरम कास्ट वाले, यानी कि उसकी जो लकड़ियाँ होती हैं वो मुलायम होती हैं। अब मुलायम होता है उसका रीजन है एक, मैं बताता हूँ अभी। फिर सदाबहार वन, यानी कि बारहों मास उसकी पत्तियाँ हरी रहती हैं और पत्ती वो कभी नहीं गिराता है। तो पौधे पत्तियाँ क्यों गिरा रहे थे? क्योंकि उनको पानी की कमी हो जा रही थी, इसलिए पत्तियों को ड्रॉप कर दे रहे थे ताकि बाष्पोत्सर्जन जो है ना हो ज़्यादा। लेकिन यहाँ पे इतना ज़्यादा नमी है इन एरिया में या फिर माउंटेन के ऊपर कि पौधे जो हैं नमी से घिरे हुए हैं, तो गर्मी उनको कभी लगेगा ही नहीं तथा पत्ते वो ड्रॉप करेंगे ही नहीं कभी। तो सदाबहार होगा कि नहीं, है ना, हमेशा एकदम एवरग्रीन रहेंगे। अब नरम है यानी कि उसका जो कास्ट है वो मुलायम है। मुलायम क्यों होता है? देखिए मुलायम कहने का मतलब कि डेंसिटी उसकी लो होती है, ठीक है ना। और हल्का सा जैसे आप एक कह सकते हो कि शीशम का लकड़ी लीजिए तथा एक क्रिसमस ट्री का लकड़ी लीजिए, आप दोनों को तोड़ोगे तो दोनों की अगर मोटाई समान होगी तो पहले आपका टूट जाएगा क्रिसमस ट्री वाला, लेकिन शीशम आपसे नहीं टूटेगा। दो तीन दोस्त आप ले आओगे फिर भी नहीं टूटेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा मजबूत रहता है। अगर इतना मोटा शीशम का लकड़ी ले आए ना तो फिर आप तोड़ते तोड़ते थक जाओगे, नहीं टूटेगा, आपको लास्ट में काटना पड़ जाएगा। तो क्यों होता है? क्योंकि शीशम की लकड़ियाँ जो होती है वो मजबूत होती हैं और ये जो है नरम होता है। नरम इसलिए होता है ना, देखिए कोई भी चीज़ जब नरम होगा ना, जब उसकी डेंसिटी लो होती है अंदर से तो जल्दी जल्दी बढ़ता है, ठीक है। लेकिन शीशम को बढ़ने में टाइम लगता है, इसलिए वो डेंस होता है, मजबूत होता है। लेकिन एक्समस ट्री है थोड़ा तेज़ी में बढ़ता है। अब कितना तेज़ी में बढ़ता है, एक साल में कि दस साल में कि बीस साल में, मैं ये नहीं बता रहा, मैं बस बता रहा हूँ कि तेज़ी में बढ़ता है, इसलिए उसकी लकड़ी होती है मुलायम होती है। इसका अपना फ़ायदा भी है, अपना नुकसान भी है। फ़ायदा यह है कि तेज़ी में बढ़ जाता है जल्दी जल्दी, किसी पर्टिकुलर मंथ में बढ़ गया जहाँ पे सनलाइट है, लेके लंबा हो गया, फिर अपना बेचारा सहा ठंडे के दिन में। तथा फिर दूसरा चीज़ ये हो जाता है कि आ, इसके काष्ठ का उपयोग हो जाता है, यानी कि इसकी लकड़ियों का उपयोग हो जाता है। नरम जो लकड़ियाँ होती हैं उनका तो कुर्सी टेबल तो नहीं ही बनेगा, है ना, खसखस होती है अंदर सब कह सकते हो। और कुर्सी बनाओगे उस पर बैठोगे तो नीचे के माही गिर जाओगे, टेबल नहीं बनाओगे, पलंग नहीं बनाओगे। उससे बनता है कागज़, अखबार वाले कागज़, माचिस की तिलियाँ आप देखते हो ना वो सब। और गत्ते, गत्ते मतलब होता है कार्डबोर्ड वगैरह, उससे बनता है। पैकिंग का जो डिब्बा होता है ना, तो वो सब उन पेड़ों से बनाया जाता है जो इस एरिया में पाए जाते हैं, ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं। ठीक है, तो काष्ठ का उपयोग सीख गया। चीड़ देवदार, ये दो तरह के ट्री मैंने यहाँ पे लिखा था, एक्समस नहीं लिखा, एक्समस ट्री जो है, तो चीड़ पेड़ और देवदार पेड़। चीड़ पेड़ वगैरह भी लंबा लंबा होता है थोड़ा थोड़ा, ठीक है ना। अब समझिए इसे, ए, अब है एक जानवर, तो जानवर किस तरह के पाए जाते हैं इस वनस्पति में। सॉरी मेरा डॉग थोड़ा भौंक रहा है अभी, तो शायद कोई नीचे आया उसलिए, तो इस चीज़ को इग्नोर कीजिए। कहा जा रहा है कि शंकुधारी वन जो है वहाँ पे किस तरह के जानवर पाए जाते हैं, तो शंकुधारी वन जो है ठंडे प्रदेश में पाए जा रहे थे, इसलिए जो है वहाँ पाए जाने वाले जानवर जो हैं उस तरह के होंगे जो ठंड को बर्दाश्त कर सकें, ठीक है ना। उसमें आपका सिल्वर फॉक्स दिया गया है, पोलर बियर दिया गया है, वुल्फ वगैरह होता है जो देखते हो बहुत ज़्यादा ठंड में रहता है। फिर मेरा कुत्ता जो है ये भी जर्मन शेफर्ड, और ये भी ठंड को काफ़ी ज़्यादा बर्दाश्त कर सकता है, ठीक है ना। लेकिन इसको यहाँ भेजेंगे तो मर जाएगा, क्योंकि उतना ज़्यादा ठंड में रहने के लिए इसका शरीर नहीं बना है। तो वुल्फ वगैरह जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा ठंड को बर्दाश्त कर लेते हैं। पोलर बियर जो होते हैं देखते हो ना कैसे एकदम अंदर बर्फ वाला पानी में तैरते रहता है और हाइबरनेटिंग करता है वगैरह। तो आपको आगे हाइबरनेट के बारे में पढ़ना है थोड़ा सा, अभी नहीं, आइए क्लास में। तो आई होप मैंने जो भी बताया आपको वो चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। जानवर समझ ही गए, पेड़ों की संरचना समझ ही गए, कटिबंध में देख ही लिए कहाँ कहाँ था, तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आई। और इसके बाद की जो क्लास है उसमें हम घास स्थल यानी कि ग्रास लैंड के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो वो भी क्लास काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि प्रेरी घास का मैदान क्या है, वेल्ड घास के मैदान क्या है, सवाना लैंड क्या होता है, तो वो सब देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान, जय हिंद।